सर मैं सिपाही हूं, ससुराल वालों ने जलाकर मारने की कोशिश की, हमने थाने में एफआईआर भी करवाया, लेकिन दरोगा साहब ठीक ढंग से बात भी नहीं करते और अब तक जो आरोपी हैं यानी मेरे पति हैं उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। एक महिला कांस्टेबल जो बेगूसराय पुलिस बल में कार्यरत हैं और वो एसएसपी के पास अपनी गुहार लगा रही थी, एक आवेदन लेकर पहुंची थी और कहा था कि उन्हें जलाकर मारने की कोशिश की गई, शिकायत की, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। बता दें कि ये महिला जो है वो बेगूसराय के नाथनगर इलाके की है और नाथनगर का जो दरोगा है वो उनकी बात नहीं सुन रहा है, जिसके बाद एसएसपी साहब भड़क जाते हैं और वहां के दरोगा को कॉल लगाते हैं, दरोगा से पूछते हैं कि आपने आखिर उस शख्स की गिरफ्तारी क्यों नहीं की। तब दरोगा साहब कहते हैं कि मुंबई में रहता है, जिसके बाद फिर एसएसपी साहब का सवाल होता है कि क्या कोई अपराधी अगर अपराध कर बिहार से बाहर चला जाएगा तो क्या उसकी कार्रवाई नहीं होगी? क्या आपने मुंबई के किसी पदाधिकारी से बात करने की कोशिश की, उसकी गिरफ्तारी के लिए आपने क्या कदम उठाया, इसका जवाब दीजिए। जिसके बाद दरोगा साहब के पास किसी सवाल का जवाब नहीं होता है और वो कहते हैं कि हम अब कोशिश करेंगे। लेकिन सवाल ये उठता है कि जो महिला कांस्टेबल ये कहती हैं कि जब हम थाने में जाते हैं तो दरोगा साहब हमसे ठीक ढंग से बात नहीं करते हैं, इसका भी जवाब जो है वो दरोगा साहब को देना चाहिए। आपको बता दें कि जो महिला कांस्टेबल है उनकी बहन का कहना है कि एक दिन उनका उनके बहन का पति उनके घर पे आता है, अचानक मार पीट कर चला जाता है। इस बात की भी शिकायत एफआईआर दर्ज की गई थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। वहीं महिला कांस्टेबल का यह कहना है कि एक अनजान नंबर से कॉल आया था और वो कह रहा था कि वो पीएमओ यानी प्रधानमंत्री के ऑफिस से बोल रहा है, वो इस पूरे केस से को जो है हटा ले, नहीं तो अगर उसे जलाकर मार भी दिया जाएगा तो वो या उसके परिवार वाले इसे साबित नहीं कर पाएंगे। अब सवाल ये उठ रहा है कि CM Nitish लगातार समाज सुधार अभियान के जरिए शराबबंदी, दहेज प्रथा, बाल विवाह को लेकर ज्ञान दे रहे थे और कह रहे थे कि दहेज प्रथा गलत है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जो एक लड़की जो खुद पुलिस बल में कार्यरत है, अपने पैरों पे खड़ी है, जो इकोनॉमिकली कहिए आर्थिक रूप से या फिर मानसिक रूप से मजबूत है, अगर उसे न्याय नहीं मिल रहा, अगर दरोगा उसके साथ नाइंसाफी कर रहे हैं, तो एक वो महिला जो कहीं ना कहीं अनपढ़ है या फिर अपने पैरों पे खड़ी नहीं है, उसके साथ क्या होता होगा। आपको बता दें कि पिछले ही आ, कुछ पहले महीने खबर आई थी जहां बीजेपी की आ, महिला मोर्चा की प्रदेश उपाध्यक्ष रही एक जो है वो बीजेपी के सहयोग दरबार में पहुंचती हैं और वो कहती हैं कि उनकी बेटी ने सुसाइड की थी और बाकायदा जब हमने उसका अपनी बेटी का ईमेल चेक किया तब पता चला कि उसके परिवार वाले, ससुराल वाले जो है लगा, लगातार प्रताड़ित कर रहे थे, उसने सुसाइड किया। उन्होंने कहा कि हमने CM Nitish को तीन बार मेल किया, बिहार के डीजीपी से मुलाकात की, सुशील मोदी से मुलाकात कर चुकी हूं, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके उलट जब मेरी बेटी के ही ससुराल वालों ने हम पर हम मेरे बारे में शिकायत की तो हमारे खिलाफ वारंट निकाल दिया गया और बाकायदा हमें गिरफ्तार कर लिया गया।
बीजेपी की महिला मोर्चा की प्रदेश उपाध्यक्ष रही वो महिला जो है, वो रोने लग गई थी मीडिया के सामने और बताया था कि मेरी बेटी का ससुराल वाला जो है वो काफी पैसा वाला है, रुतबा वाला है और प्रशासन उसकी सुन रहा, हमारे नहीं सुन रहा। तो सवाल यही है कि जब एक महिला कांस्टेबल को न्याय नहीं मिल रहा, जब राजनीति में एक हस्ती रही, बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश उपाध्यक्ष रही, जब ये कैमरे के सामने रोने को मजबूर हो जाती है और ये कहती है कि उन्हें न्याय नहीं मिल रहा, तो ये सवाल तो खड़ा होता है कि क्या सिर्फ महिलाओं के बारे में यह कहा जाना कि उन्हें मजबूती दी जा रही है, हर जिले में महिला थाना को स्थापित कर देने से क्या न्याय मिलेगा? सवाल ये उठता है कि अगर इन जैसी प्रभावशाली महिला को न्याय नहीं मिलेगा तो फिर आम महिला की क्या स्थिति हो रही होगी। तो आप देखते रहें जनता जंक्शन। जैसे ही कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको इत्तला करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।